Hello friend, how are you, कैसे हैं आप लोग? I hope all is well. तो देखिए, ये intelligence bureau, intelligence bureau ministry of home affairs में आता है। जैसे सीबीआई होती है, सीआईडी होती है, वैसे ही होता है आईबी, इंटेलिजेंस ब्यूरो। तो ये खुफिया विभाग होता है, केंद्र सरकार का खुफिया विभाग होता है और ये government of India ministry of home affairs के अंतर्गत आता है। अब देखिए, इसमें बहुत बढ़िया वैकेंसी निकली है और टोटल 110 वैकेंसी निकली है सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर। और इस बार ये क्या है, इंजीनियर को ले रहे हैं। अगर आपने बी बीटेक किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, आपने एमटेक किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया चीज़ ये है कि बैचलर डिग्री हो आपके पास या मास्टर डिग्री हो या पीएचडी हो, और इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन वालों के लिए, कंप्यूटर साइंस वालों के लिए और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वालों के लिए, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स की किसी भी ब्रांच में अगर आपने ईआई में बीटेक किया है, ईसी में बीटेक किया है, ईटी में किया है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में आपने किया है, यानी कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं पूरा लिंक दे दूंगा कि कैसे आपको अप्लाई करना है और क्या-क्या इसमें डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये एक्सपीरियंस वाले बंदों के लिए है। अगर आपको 10 साल का एक्सपीरियंस है, आपने किसी प्रोजेक्ट में काम किया है, बहुत से ऐसे हमारे बीटेक धारक हैं जो प्रोजेक्ट इंजीनियर या प्रोजेक्ट मैनेजर प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे हैं और उनको 10 साल से ज़्यादा का अनुभव है, तो देख लीजिए एक लाख इकतीस हज़ार से लेके दो लाख सोलह हज़ार छः सौ तक की सैलरी, वेतनमान है ये, इतना वेतनमान ये दे रहे हैं, मतलब दो लाख सोलह हज़ार छः सौ रुपये इन हैंड आपको पर मंथ मिल सकता है अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो, ठीक है। अब देख लीजिएगा एलिजिबिलिटी क्या है। जैसे डिप्टी डायरेक्टर मांग रहे हैं टेक्निकल, इसके लिए दो वैकेंसी हैं। अब इसमें देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, इसके अंतर्गत काम करना है आपको। तो देख लीजिए बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग, ठीक है, बी बीटेक हो या बीएससी इंजीनियरिंग है आप, ठीक। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए बहुत बढ़िया मौका आया है ये, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन में अगर आपको project management as a project engineer आपने काम किया हो या प्रोजेक्ट मैनेजर आपने काम किया हो किसी भी कंपनी में, 10 साल से ज़्यादा का अनुभव है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
ठीक है? और मास्टर ऑफ़ कंप्यूटर एप्लीकेशन, यदि आपने एमसीए भी किया है या बैचलर में फिजिक्स है आपके पास, या आपने बीएससी फिजिक्स से किया है, या मास्टर ऑफ़ साइंस किया है आपने कंप्यूटर में किया है, सॉफ्टवेयर में किया है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल स्किल देख लीजिए क्या मांग रहे हैं, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट स्किल। और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट स्किल क्या है? IT, सिविकान, सैटेलाइट नेटवर्क सेंटर्स। अब कई स्टूडेंट्स हैं ऐसे, कई ऐसे एम्प्लॉई हैं जो हमारा वीडियो रोज देखते हैं और हमको इनबॉक्स करते हैं कि सर सरकारी कंपनियाँ हैं ये, मतलब सरकारी वैकेंसी में क्या प्राइवेट का वो चलेगा एक्सपीरियंस? तो भाई मेरे, आपने अगर कहीं काम किया है तो उसका वर्क सर्टिफिकेट आपके पास हो गई, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कंपनी देती है, उसको आप अपने पास रखिए संभाल के, ये आपका भविष्य में बहुत काम आएगा। आपने टेलीकॉम में काम किया है तो वो काम आपका सैटेलाइट नेटवर्क डाटा सेंटर्स या आईटी में आता है, ठीक है। जीपीएस, जीआईएस, ग्राउंड सेगमेंट, ठीक है। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के कई पहलू हैं, कई तरह से प्रोजेक्ट मैनेजमेंट होता है। तो टावर कंपनी में भी आपने अगर 10-12 साल से काम कर रहे हैं, आपके पास इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन की ब्रांच से आपका बीटेक है, तो आप इसमें जरूर अप्लाई करिएगा। इंटेलिजेंस ब्यूरो है, भारत सरकार का उपक्रम है और बहुत इज्जतदार वाली नौकरी है ये, ठीक है। तो इसमें कई वैकेंसी निकली हैं, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, पूरा पीडीएफ इसका डाउनलोड करके आप पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले। और ज़्यादातर 90 परसेंट में बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स मांग रहे हैं ये, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स की किसी भी ब्रांच में आपने बीटेक किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब इसकी लास्ट डेट मैं बता दूँ क्या है, तो लास्ट डेट ये समझ लीजिए, अभी इसमें ये 29 जुलाई 19 जुलाई को ये पब्लिश्ड हुआ था, ठीक है। 19 जुलाई को जैसे देख रहे हैं आप, 19 जुलाई को इन्होंने पब्लिश किया था और ये अभी इसमें तकरीबन 40 से 45 दिन है, इसमें आप अभी 40 दिन है अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको कोई इशू आता है, कोई दिक्कत आ रही है या समझ में नहीं आ रहा है, तो आप मुझे इनबॉक्स करते हैं, मैं अपनी पर्सनल मेल आईडी देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, उसमें जाके आप मुझे इनबॉक्स कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर भी मैं देता हूँ, उसमें भी कर सकते हैं, ठीक है। तो देख लीजिए, ज़्यादातर bachelor degree in electronic technology या मास्टर डिग्री या पीएचडी मांग रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, ठीक है। प्रोजेक्ट प्लानिंग, प्रोजेक्ट इंजीनियर वालों के लिए बहुत बढ़िया मौका है जो तो फालतू कंपनियों में 10-12 साल से काम कर रहे हैं। इतनी सैलरी कोई प्राइवेट कंपनी दे भी नहीं पाएगी जितना ये दे रही है, ठीक है। तो थोड़ा सा दिमाग चलाइए, दिमाग की बत्ती जलाइए और बढ़िया नौकरी के लिए आवेदन करना शुरू कर दीजिए। और जो हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप इसी तरह बेहतरीन जॉब चाहते हैं, गवर्नमेंट से जुड़ी जॉब चाहते हैं, एमएनसी जॉब चाहते हैं और बढ़िया कैरियर गाइडेंस चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है।
दस ईयर एक्सपीरियंस मांगा है इसमें, मिनिमम दस ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। दस ईयर एक्सपीरियंस का मतलब है कि आपने 2009, 10, 11, 12 में अगर आपने b.tech किया है और आप किसी भी टेलीकॉम कंपनी में काम कर रहे हैं, कंप्यूटर की कंपनी में काम कर रहे हैं, आईटी के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया चीज़ है, गेट वेट नहीं मांग रहे हैं ये कि आपके पास गेट स्कोर कार्ड होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। केवल ये एक इंट्रेंस एग्जाम लेंगे और उसके बाद फिजिकल इंटरव्यू लेंगे, तब आपका सिलेक्शन होगा इसमें, ठीक है। अब देख लीजिए डिजायरेबल स्किल में और क्या क्या है, mobile app development, network administration, security, software development, cyber security है, डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेशन है, क्लाउड कंप्यूटिंग है, एथिकल हैकिंग है, इंक्रिप्शन मैटर्स है, मेंटेनेंस ऑफ सर्वर्स नेटवर्क्स। अब maintenance of servers networks, satellite LAN communication, ठीक है। तो यार ये टेलीकॉम ही तो है ये। आपने अगर किसी भी टेलीकॉम कंपनी में काम किया है तो मेंटेनेंस ऑफ सर्वर यही होता है, जो हम लोग बीएससी, बीटीएस ये सब सर्वर ही तो हैं, इन पर काम करते हैं, तो ये मेंटेनेंस ऑफ सर्वर हो गया। मतलब network for U H F, H F, B H F, satellite LAN communication. तो अगर टेलीकॉम कंपनी में काम करने वालों के लिए बहुत बढ़िया ऑप्शन है ये, ठीक है। तो इसमें आप लोग अप्लाई जरूर करिएगा, बिल्कुल भ्रम पालने की जरूरत नहीं है, कोई कंफ्यूजन हो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये मौका छोड़िएगा मत, कई सालों बाद ऐसी भर्ती आती है जब b.tech वालों को वरीयता दी जाती है। तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ और ये ऑफलाइन होने हैं, ठीक है। ये इसका फॉर्म है, ये आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, इसमें पूरा भर के क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, क्या क्या अटेस्टेड फोटोकॉपी लगेंगी, ठीक है, ये सब आपको भेजना है। इसी में एड्रेस है, डिस्क्रिप्शन में पूरा लिंक दे दिया है मैंने, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह कैरियर और जॉब से रिगार्डिंग बढ़िया खबर के साथ। जय हिंद, जय भारत।